हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Study4Learn में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे अवध विश्वविद्यालय की तरफ से एक नोटिस है, आज हम इसी नोटिस के विषय में बात करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, नोटिस के विषय पे बात करने से पहले जिन लोग चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करना, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दे ताकि अवध विश्वविद्यालय की तरफ से कोई भी लेटेस्ट अपडेट नोटिस आए वो आप तक पहुँच सके। और फ्रेंड्स, आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ फ्रेंड्स वीडियो को अंत तक देखिए ताकि आपको सारी इन्फॉर्मेशन सही सही प्राप्त हो सके। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी को पता है कि शीतकालीन अवकाश की तिथि निर्धारित कर दी गई है और बैक पेपर का एग्जामिनेशन फॉर्म भी भरा जा चुका है। तो फ्रेंड्स, अब आप सभी स्टूडेंट्स का कमेंट्स आ रहा है कि मैम बैक पेपर का एग्जाम डेट कब तक घोषित किया जाएगा, क्या बैक पेपर का एग्जाम डेट शीतकालीन अवकाश के पहले ही घोषित किया जाएगा या शीतकालीन अवकाश के बाद घोषित किया जाएगा। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि नोटिस दिखाती हूँ, उस नोटिस के माध्यम से मैं आपको यहाँ पे पूरी अपडेट्स आपको करती हूँ ताकि आपको सारी इन्फॉर्मेशन अच्छी तरह से समझ में आ जाए। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि बैक पेपर का एग्जामिनेशन फॉर्म का डेट है जो कि जारी कर दिया गया था, जिसमें कि आपको बताया गया था कि सात बारह दो हज़ार इक्कीस तक ले निर्धारित की गई थी तिथि, लेकिन बाद में था जो कि इसे बढ़ा करके दिनांक चौदह बारह दो हज़ार इक्कीस से लेकर के सोलह बारह दो हज़ार इक्कीस तक ले कर दिया गया था, जिसमें कि ऑनलाइन सत्यापन वेरिफिकेशन का दिनांक था जो कि सत्रह बारह दो हज़ार इक्कीस तक करते हुए परीक्षा विभाग में अठारह बारह दो हज़ार इक्कीस तक जमा करने की तिथि तय की गई थी और आज जो दिनांक है वो उन्नीस बारह दो हज़ार इक्कीस है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे फॉर्म जमा करने की अंतिम तिथि कल ही इसकी तिथि है जो कि समाप्त हुआ है। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ कि आप सभी लोग अपना फॉर्म जमा कर ही लिए होंगे। फ्रेंड्स, इस बीच आप लोगों की शीतकालीन अवकाश को लेकर के भी तिथि है जो कि तय की गई है। शीतकालीन अवकाश की जो तिथि है वो पच्चीस बारह दो हज़ार इक्कीस से लेकर के पाँच बारह दो हज़ार इक्कीस तक तय की गई है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे दस दिनों की छुट्टी के बीच में आप लोगों की एग्जाम डेट जारी होगी नहीं क्योंकि यूनिवर्सिटी बंद रहेगी। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे है जो कि आप लोगों के बैक पेपर का एग्जाम डेट शीतकालीन अवकाश के बाद ही घोषित किया जाएगा, क्योंकि फ्रेंड्स अभी जो है विश्वविद्यालय में एडमिशन, रिजल्ट्स और एग्जाम फॉर्म को लेकर के है जो कि कार्य चल रहा है। इसलिए फ्रेंड्स, यहाँ पे नाइन्टी परसेंट चांसेज है कि आप लोगों की एग्जाम डेट है जो कि जारी नहीं किया जाएगा शीतकालीन अवकाश के पहले। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे शीतकालीन अवकाश के बाद ही आप लोगों के बैक पेपर का एग्जाम डेट है जो कि जारी किया जाएगा और आप लोगों के जो एग्जाम होंगे वो फरवरी माह से प्रारंभ किए जाएंगे या फिर तो जनवरी माह के लास्ट से एग्जाम प्रारंभ किए जाएंगे। तो फ्रेंड्स, यदि बैक पेपर के एग्जाम डेट को लेकर के कोई भी अपडेट्स आती है अवध विश्वविद्यालय की तरफ से तो मैं आपको वीडियो के माध्यम से तुरंत अपडेट कर दूंगी। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ कि बैक पेपर की एग्जाम डेट को लेकर के जो भी प्रश्न था वो सॉल्व हो गया होगा। यदि अभी भी किसी भी प्रकार का कोई भी प्रश्न है बैक पेपर को लेकर के या कोई अन्य कोर्सेज को लेकर के, तो आप हमें कमेंट्स कीजिए, आप सभी का कमेंट्स का रिप्लाई दिया जाएगा। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ कि वीडियो अच्छा लगा। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स को शेयर कीजिए और जिन लोग चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं चैनल को सब्सक्राइब करना, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दें ताकि अवध विश्वविद्यालय की तरफ से कोई भी लेटेस्ट अपडेट नोटिस आए वो आप तक पहुँच सके। मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।